अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NOORANI khabaren में आपका इस्तकबाल है। नाज़रीन, दीन इस्लाम ही दुनिया का वो धर्म है जिसमें हर एक चीज़ धार्मिक होने के साथ साथ वैज्ञानिक तथ्यों पर भी खरी उतरती है। इस वीडियो में हम आपको RAMADAN के बारे में बताएंगे। नाज़रीन, रोज़ा रखने से हम अल्लाह की इबादत तो करते ही हैं, इसके अलावा रोज़ा रखने से हमारा शरीर भी फिट होता है और Cancer जैसी खतरनाक बीमारियों की संभावना को भी रोज़ा टाल सकता है। जापान के कोशिका विज्ञानी योशिनोरी ओसुमी ने अपनी खोज में बताया कि जब हम दिन भर बिना कुछ खाए पिए रहते हैं तो शरीर की कोशिकाएं हमारे शरीर में जमा वसा को अपना भोजन बनाती हैं, जिसमें अगर Cancer जैसी खतरनाक बीमारी के लिए जिम्मेदार तत्व मौजूद होते हैं तो वे भी खत्म हो जाते हैं। इसलिए रोज़ा रखने से Cancer जैसी बीमारी को भी टाला जा सकता है। नाजरीन, इस अमल को ऑटोफैगी कहते हैं। इस पर 1974 में चर्चा हुई थी। उसके बाद ओसुमी ने इस पर रिसर्च करके एक नई खोज ईजाद की। इस खोज के लिए ओसुमी को 2016 में नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया। मेडिसिन के क्षेत्र में 1905 से शुरू हुए नोबेल पुरस्कार का ये 107वां नंबर है जो ओसुमी को मिला है। तो नाजरीन, आपको समझ आ ही गया होगा कि मोमिन पर रोजे फर्ज क्यों किए गए। आपको उस हदीस की समझ भी आ ही गई होगी जिसमें नबी करीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर शय की ज़कात है और जिस्म की ज़कात रोज़ा है। सुभान अल्लाह। ऐसा सच्चा दीन है islam जिसमें इबादत के अंदर भी बीमारियों का इलाज है। जो खोज विज्ञान ने अभी की है उसे islam में 1500 साल पहले ही दर्ज कर लिया गया था। हमारा वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक और शेयर करना न भूलें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल NOORANI khabaren subscribe नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें। खुदा हाफिज।